Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों आज हम लेके आए हैं आपके लिए RPF ancillary trade test का एक और एक्सपीरियंस वीडियो, और ये हमारा एक्सपीरियंस वीडियो है 46। जी हाँ दोस्तों, हम दो से तीन दिन के बाद ये वीडियो लेकर आए क्योंकि दोस्तों हमें जो है सेलेक्टेड स्टूडेंट्स का जो है वीडियो चाहिए रहता है, क्योंकि आप सभी को पता है कि आप सभी लोग की यही डिमांड है। आपने काफ़ी मुझे मैसेज कंटिन्यू किया कि सर जो बच्चे पास होते हैं आप उनका वीडियो लेकर आए, क्योंकि हमें जो है पास हुए बच्चों से सीखना है कि वो क्या ऐसा स्पेशल करते हैं जिससे उनका सिलेक्शन हो जा रहा है और हमारा सिलेक्शन नहीं हो पा रहा है। तो दोस्तों उसके लिए मुझे थोड़ा समय लग जाता है, क्योंकि आप सभी को पता है कि एक बैच में एक भी स्टूडेंट पास नहीं होता और पूरे एक दिन में लगभग 10 से 15 बच्चे जो है पास हो रहे हैं, तो उन 10 से 15 बच्चों को ढूंढना काफ़ी दिक्कत का सामना होता है। बट दोस्तों हम आपके लिए लेकर आते हैं फाइनली। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं आपको एक एक्सपीरियंस जो हमारे एक सेलेक्टेड स्टूडेंट का है। जी हाँ दोस्तों, इनका नाम है प्रदीप। जी हाँ दोस्तों, प्रदीप हैं हमारे जौनपुर ज़िले के, यानी कि जौनपुर यानी उत्तर प्रदेश के। जी हाँ, वहाँ से ही बिलोंग करते हैं। उन्होंने अपना पूरा एक्सपीरियंस शेयर किया है, मैं आपको पूरा अपने जबानी वो बताने वाला हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आपने स्मार्ट नौकरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि स्मार्ट न्यूज़ चैनल पे आपको लेटेस्ट अपडेट हमेशा सबसे आगे मिलती है। साथ ही दोस्तों हमने इस वीडियो पे जो है RPF ancillary trade test जितना भी चल रहा है और जो जो ड्रेस का है, हम सभी का जो है एक्सपीरियंस आपको स्मार्ट न्यूज़ चैनल पे प्रोवाइड कर रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं दोस्तों, आसनसोल और हावड़ा में जो जिन जिनका सेंटर गया हुआ है, जी हाँ दोस्तों, वैसे तो ग्रुप सी का सभी सेंटर जो है वही दो सेंटर पर ही गया है, तो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए एक सावधानी वाली बात है जो आज मैं इस वीडियो के अंत में आपको बताने वाला हूँ। उससे पहले मैं अपना शेयर कर लेता हूँ अपना एक्सपीरियंस वीडियो जो हमारे स्टूडेंट ने हमें बताया है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको डॉक्यूमेंट से स्टार्ट करता हूं हमेशा से वीडियो। तो आज भी मैं अपने बता देता हूं आपको शॉर्ट में कि आपको डॉक्यूमेंट्स में क्या-क्या लगेंगे और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या-क्या होगी। तो दोस्तों डॉक्यूमेंट्स में आपको सबसे पहली चीज़ होगी वो होगा आपका एडमिट कार्ड। जी हाँ दोस्तों, आपका एडमिट कार्ड सबसे इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि एडमिट कार्ड के बिना आपको एंट्री नहीं मिलेगी। तो आपको अपना एडमिट कार्ड अपने साथ लेके जाना है, साथ में उसका दो जेरोक्स कर ला लीजिए। जी हाँ दोस्तों, अगर प्रिंट लिए हैं तो दो प्रिंट मार लीजिए, क्योंकि आपको एक हमेशा एडवांस में अपने पास जो है बैकअप में रखना है। समटाइम्स ऐसा होता है कि बाई चांस आपसे घूम जाता है तो वो आपका एक मददगार होता है। अब नंबर दो पे बात करें तो नंबर दो पे आता है हमारा दूसरा इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स, वो है हमारे आईडी कार्ड। जी हाँ दोस्तों, आईडी कार्ड भी बहुत ज़रूरी है। आपका एडमिट कार्ड को मैच किससे किया जाएगा कि आप वही पर्सन है, तो आपका जो है आधार, जी हाँ दोस्तों, आधार कार्ड अगर आपके पास है तो वो सबसे ज़्यादा सुविधाजनक होगा। अगर आपके पास इनकेस नहीं है तो आप डीएल ले जा सकते हैं, यानी ड्राइविंग लाइसेंस ले जा सकते हैं, बट पहले ज़्यादा प्रेफरेंस दीजिएगा कि आधार कार्ड ले जाइए, क्योंकि बायोमेट्रिक के समय आधार कार्ड बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाता है। तो ये चीज़ हो गई आपकी सेकंड। अब नंबर तीन पे आ जाते हैं। नंबर तीन पे आता है हमारा दसवीं बारहवीं का सर्टिफिकेट। जी हाँ दोस्तों, दसवीं और बारहवीं के सर्टिफिकेट में आपका डेट ऑफ बर्थ मेंशन होना जरूरी है, बिना उसके आपका जो है वो वैलिड नहीं माना जाएगा, क्योंकि आपका डेट ऑफ बर्थ आपकी जो है या तो जन्म प्रमाण पत्र या तो आपके दसवीं के मार्कशीट में माना जाता है। तो आप देख लीजिएगा कि आपके एडमिट कार्ड पे जो डेट ऑफ बर्थ आपका जारी है वही सेम आपके इस पे हो। समटाइम्स ऐसा होता है दोस्तों, कुछ मिस्टेक्स होती हैं हमसे या फिर स्कूल कॉलेजेस से कि वहाँ पे डेट ऑफ बर्थ में ऊपर नीचे हो जाता है, तो इस चीज़ को आप बारीकी से चेक कर लीजिएगा या फिर उसका एक एफिडेविट बनवा लीजिए अगर जिनका ऐसा कुछ दिक्कत है तो।
तो ये चीज़ें आपकी हो गई important. S C S T caste certificate आपने बिलोंग किया है, आपने अप्लाई किया है तो आप उसको लेके जाइएगा, चाहे वो स्टेट फॉर्मेट में चाहे सेंट्रल फॉर्मेट में, दोनों ही फॉर्मेट वाले एक्सेप्ट हो रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें होने के बाद आपको अब इंपॉर्टेंट चीज़ आती है, वो है आपका ट्रेड। जी हाँ दोस्तों, आपका ट्रेड जो भी है, चाहे वाटर कैरियर हो, चाहे सफाई वाला हो, चाहे बार्बर हो, जो कुछ भी है, आप जो है अपने ट्रेड की पूरी की पूरी जानकारी आपके पास जरूर रखिएगा। तो अब हम स्टार्ट करते हैं। अब इसको सबसे पहले जब आप सेंटर पे पहुंचेंगे, चाहे वो आसनसोल हो चाहे वो हावड़ा है, फिलहाल तो हम जो बता रहे हैं एक्सपीरियंस वो है आसनसोल से। तो आसनसोल में जिनका हुआ उन्होंने हमें अपना एक्सपीरियंस शेयर किया। तो आसनसोल में क्या हुआ कि सबसे पहले तो आपको पता है कि चाहे वो आसनसोल हो चाहे हावड़ा हो, कहीं पर भी सेम यही प्रोसीजर अपना रहे हैं कि ये जो 400-300 बच्चे आ रहे हैं, चलिए हम 400 मान के चलते हैं एक्सपेक्टेड कि 400 बच्चे आ रहे हैं, इन सभी को जो एक लाइन से एक हॉल में बैठा दिया जाता है। जी हाँ दोस्तों, अगर हॉल अवेलेबल नहीं होता तो उन्हें क्या करते हैं, बाहर बैठा दिया जाता है। स्पेशली देखिए बारिश का सीजन था इसलिए उनको स्पेशली एक ताड़पत्री जैसा बना के हॉल जैसा बनाया गया था आर्टिफिशियल, तो उसको बैठाया जाता था। अब इन बच्चों का क्या किया जाता था, प्रेजेंटी ली जाती है। प्रेजेंटी वन टू थ्री से स्टार्ट करते हैं और ट्वेंटी तक ले जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, वो एक नंबर्स देते हैं कि आप वन टू थ्री फोर इसी प्रकार पीछे वाला नंबर बताते जाएंगे और जब ट्वेंटी नंबर हो जाएगा तो फिर ट्वेंटी वन नहीं, फिर से एक से स्टार्ट करते हैं। इससे ये होता है कि वो जितने भी ऐसे वन ट्वेंटी वन ट्वेंटी ऐसा होता है, फिर ये वन वन वालों को एक तरफ कर लेते हैं, टू टू वालों को एक तरफ, थ्री थ्री वालों को एक तरफ, फोर फोर वालों को एक तरफ, इसी प्रकार ट्वेंटी तरफ से ट्वेंटी बैचेस में जो है बच्चे डिवाइड हो जाते हैं। अब इन बच्चों की जो संख्या होती है वो भी लगभग पंद्रह से बीस के बीच में होती है, मोस्टली तो जो है बीस होती है दोस्तों। तो ये बीस बीस बच्चों का जो है एक बैच बना दिया जाता है। बैच नंबर वन उनको एक नाम दिया जाता है, बैच टू दो number, batch three, batch four, batch five, इसी प्रकार जो है सभी स्टूडेंट्स की जितनी संख्या होगी उस हिसाब से जो है बैच की संख्या ऊपर नीचे होती रहती है। जब आपका ये सब संख्या बन जाएगी, जब आप पूरी तरह से बैठ जाएंगे, उसके बाद एक कांस्टेबल जो है डेस्क लेके सामने रहेगा, वो आपका जो बुलाएगा बैच नंबर वन। अब बैच नंबर वन में है टोटल बीस बच्चे, यानी कि बीस बच्चे जो है खड़े हो जाएंगे और वो अपने अपने डॉक्यूमेंट्स ले लेंगे। जी हाँ दोस्तों, आपका अपना एडमिट कार्ड अपने हाथ में लेना है। सेकंड चीज आपको क्या लेना है, आपका आईडी कार्ड। नंबर तीन है आपका डॉक्यूमेंट जो है दसवीं बारहवीं। नंबर चार पे अगर आप कैटेगरी में बिलोंग करते हैं जैसे S C S T O B C, तो आपका उसका सर्टिफिकेट। ये सारी चीज़ें आपको एक लेके खड़े हो जाना है। उसके बाद एक एक कांस्टेबल जो है आपको पास जाना है, आपको सीरियल वाइज कांस्टेबल आपके पास नहीं आएगा, वो डेस्क पे बैठा ही रहेगा। आप जाएंगे उसके पास, वो आपका वेरीफाई करेगा, चेक करेगा, सब कुछ ओके है। उसके बाद आपको हॉल के अंदर प्रवेश दिया जाएगा। जब आप हॉल के अंदर प्रवेश करेंगे तो वहाँ आप देखेंगे वहाँ पे जो है टेबल है और उस टेबल पर ऐसे दो जो है डिवाइडर बने हुए हैं, एक स्टूडेंट यहाँ रहेगा, एक स्टूडेंट यहाँ रहेगा। आपके पास जो किचन की सारी सामग्री यहाँ पे ऑलरेडी रखी हुई होगी। अब ये दोनों चीज़ आप जब देख लेंगे उसके बाद आपको जो है सीरियल वाइज बैठा दिया जाएगा। आप वन टू थ्री फोर फाइव आप जो है खड़े कर दिए जाएंगे, आप उस वक्त खड़े हो जाएंगे। अब मैं बताता हूँ आपको उसके पीछे जो है आपके जो एक कांस्टेबल जो है स्टैंड रहेगा। जी हाँ दोस्तों, दो जन के पीछे एक कांस्टेबल खड़ा रहता है, कभी कभी तीन जन को भी एडजस्ट कर लेता है, जिसे आप जानते हैं जैसा समय हो, जैसा उनके पास अवेलेबिलिटी हो कांस्टेबल की, तो वो आपका जो है निगरानी रखता है कि आप कुछ गलत नहीं कर रहे हैं, आप कुछ बेईमानी नहीं कर रहे हैं।
जब आप ये सब सारी चीज़ें हो जाती है आपके साथ, तब क्या करते हैं, आपको दिया जाता है आटा सानने के लिए और आपको समय मिलता है एक मिनट बीस सेकंड का। जी हाँ दोस्तों, लगभग डेढ़ मिनट आप मान के चलिए, डेढ़ मिनट का आपको जो समय दिया जा रहा है। अब इस डेढ़ मिनट में आपको क्या करना है, आटा आपको सानना है और रोटी बनाना है। लेकिन दोस्तों एक इंपॉर्टेंट चीज़ आज मैं बताने वाला हूँ कि अब जो है आपको जो है रोटी को से, सेकना नहीं है। जी हाँ दोस्तों, आपको जो पहले गैस पे पका के दिखाना था, आज के जो इस, इस हमारे वीडियो में आपको ये बताना जरूरी है कि आज जो है आपको रोटी सेकने के लिए नहीं कहा गया है, आपको सिर्फ रोटी जो है आटा पहले बनाना है, उसको अच्छी तरह से गूंदना है। गूंदने के बाद आपको जो है गोल, जी हाँ, एक रोटी जो है आपको बना के दिखानी है, लेकिन आपने जो गोल बनाया है वो आपके चौके पे ही रखी रहेगी, आपको उसको कुछ में छेड़छाड़ नहीं करनी है। सेकंड, वो पतली होनी चाहिए, मीडियम मोटी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जो आपका कांस्टेबल है वो आपको चेक करेगा, देखेगा अच्छी तरह से। तो ये भी चीज़ें हैं, क्योंकि आपके पास समय जो है बहुत कम है। जी हाँ दोस्तों, इंपॉर्टेंट रोल निभाता है आपका समय। समय आज जो है आपका सबसे इंपॉर्टेंट रोल निभा रहा है, क्योंकि एक मिनट बीस सेकंड में काफ़ी स्टूडेंट्स का, जी हाँ दोस्तों, आप समझ लीजिए ना के बराबर अगर 20 बच्चों का एक बैच है तो समझ लीजिए उसमें 18 से 19 बच्चे जो हैं नहीं कर पा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, यही सबसे बड़ी दिक्कत हो रही है कि इतने कम समय में आपको जो है रोटी सान बनाना भी है, यानी उसको गोल बना के दिखाना है, प्लस आपको जो है आटा भी सानना है। तो ये दोनों चीज़ें जो है नहीं हो पा रही, क्योंकि कितनी भी प्रैक्टिस कर लीजिए। आज के हमारे जो है एक्सपीरियंस जो बताया प्रदीप सर ने, उन्होंने बताया कि सर वहाँ पर दो तीन लेडीज़ भी थी, जिन लेडीज़ को इतना अच्छा एक्सपीरियंस होने के बावजूद उन्होंने कहा कि इतने कम समय में रोटी को जो है बना के दिखाना पॉसिबल नहीं है। लगभग सभी के लिए जो इम्पॉसिबल वाला काम था वही तो आपको करना है दोस्तों, क्योंकि सरकारी नौकरी मिलना इतनी आसान बात नहीं है। तो ये सब सारी चीज़ें हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाती है। इफ अगर आप पूरी तरह से प्रैक्टिस करके जाते हैं एक मिनट बीस सेकंड वाला, तो जाके आप जो है रोटी को जब बना सकेंगे। तो ऐसा नहीं है कि एकदम बच्चे नहीं हुए, दो से चार बच्चे फिर भी पास हो रहे हैं दोस्तों। इसका मतलब कि एक मिनट बीस सेकंड में ये चीज़ होती है, तभी जाके वो दो से तीन बच्चे पास हो रहे हैं। तो आपको भी अपनी प्रैक्टिस को दुगना चौगुना जितना कर सकते हैं, आपकी जितनी कैपेसिटी है, कम से कम समय सोइए, कम से कम खाना खाइए, कम से कम जो है ज़्यादा घूमिए टहरिए, अपने सोशल मीडिया को यूज़ कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा फोकस कीजिए अपने काम पर, ताकि आप जो है इस ट्रेड टेस्ट को आसानी से पास कर सकें। जब आप पहला ट्रेड पास कर लेते हैं, यानी कि पहला राउंड जिसे हम फर्स्ट राउंड कहते हैं, वो पास कर लेते हैं, तो आपको सेकंड राउंड में एंट्री मिलती है। अब इस राउंड में आपको क्या है, एक प्याज देंगे, गाजर देंगे, जो उनके पास अवेलेबिलिटी होगी। जी हाँ दोस्तों, आपको ये सलाद बनाना है, तो उनके पास जो जो चीज़ें होंगी, गाजर, मूली, चाहे मिर्ची, जो कुछ भी आपको देते हैं। देखिए सलाद काटने के लिए आपको जो सामान वो देंगे आपको काटना है। यहाँ पे मतलब ये नहीं रखना कि सलाद में सर ये चीज़ें इस्तेमाल नहीं की जाती वगैरह, ये इस्तेमाल नहीं करनी जाती। काफ़ी स्टूडेंट ने जो है एक्सक्यूज़ किया और सीधा उनको बाहर कर दिया गया। तो ये चीज़ आप मत कीजिएगा, आपको लगना नहीं चाहिए कि हाँ मैं सलाद में इसका यूज़ नहीं होता तो मैं ये नहीं काटूंगा, बिल्कुल मत करना। आपको जो दिया गया आप काटिए।
आपका काम है, आपको करना है, आपको चाहे जो भी वो देते हैं वो वो एग्जामिनर है और आप जो है उनके स्टूडेंट्स हैं। तो एग्जाम में क्वेश्चन जो भी आया उसको आपको आता है नहीं आता है उससे कोई मतलब नहीं होता। आपको जो है एग्जाम देना है, यानी कि आप उसको अटैम्प्ट कीजिए, उसमें आपको सही गलत जो भी आता है आप लिखिए। तो ये चीज़ें हो गई। अब नंबर जो तीन पे आएंगे, उससे पहले मैं आपको इंपॉर्टेंट चीज़ जिसमें मैंने आपको थंबनेल में बताया कि सावधान हो जाओ आसनसोल और हावड़ा वाले। ऐसा मैंने इसलिए कहा दोस्तों कि जब आप सलाद काटते हैं, जी हाँ, जब सलाद काटते हैं तो उसके जो छिलके होते हैं, जी हाँ, टमाटर काटते समय जो उसका छिलका निकलता है, जो आप उसका पानी गिरता है उसके दाने आप बिया वगैरह जो होती हैं, और जब आप मूली वगैरह काटते हैं, जब उसको छीलते हैं अच्छी तरह से, आम जब काटते हैं उसे छीलते हैं, मतलब कोई भी चीज़ आप प्याज समझ लीजिए, प्याज को आप काटते हैं उसका छिलका जो निकालते हैं उसे आप अपने डेस्क के नीचे मत गिराइए। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं यही आपको बताना था, मेरे लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि आप जो है उस चीज़ को गिराइएगा मत, अपने कचड़े को यानी कि अपने डस्ट को जो है अपने साथ कलेक्ट कर लीजिए और उसको डस्टबिन के अंदर ही डालिए। अगर आपके डेस्क से, जी हाँ, अगर आपके डेस्क के नीचे गिर गया तो सीधा आप बाहर हो रहे हैं। और आज के डेट में, जी हाँ दोस्तों, आज आठ अक्टूबर के डेट में सुबह की बैच में ऐसा हुआ कि काफ़ी जो है कम से कम बारह लोग ऐसे थे जो हमारे स्टूडेंट ने हमें बताया कि सर बारह लोगों को ऐसा था जिनका सिर्फ कचरा नीचे गिर गया, सिर्फ मात्र इस रीजन की वजह से उनको बाहर का रास्ता देखना पड़ा। तो दोस्तों अब जो है कड़कपन आ चुका है आरपीएफ ट्रेड टेस्ट में, तो आपको जो है अब सतर्कता ज़्यादा निभानी है। काम के साथ साथ आपको कुछ चालाकियों पर ध्यान रखना है जो इस प्रकार की हैं कि आपको जो है सावधानी रखना है सफाई का, सफाई के बाद आपको कटाई का। जी हाँ दोस्तों, गाजर मूली जो भी आप काटते हैं सलाद में उसको अच्छी तरीके से काटिए, साफ सुथरे तरीके से, पहले एक बार धो लीजिएगा। जी हाँ, अगर आपको लगता है धोने के लिए, अगर वहाँ पर परमिशन है, पहले पूछ लीजिए सर मुझे इसे धोना है, अगर उन्होंने कहा नहीं धोने की कोई आवश्यकता नहीं आप काट सकते हैं तो ही आप काटिए। लेकिन आपका स्मार्ट वर्क यही कहता है कि अगर आप सलाद काटने से पहले उन फ्रूट्स को या फिर उन सब चीज़ों को धोते हैं तो उसे धोइए। उसके बाद क्या कीजिए, उसके बाद काटिए और उसको अच्छी तरह से प्लेट में सजाइए। जी हाँ, सजावट पे ज़्यादा फोकस कीजिएगा क्योंकि सजावट देख के जो है इंप्रेशन बढ़ता है, इंप्रेशन बढ़ता है तो कांस्टेबल खुश होता है कि हाँ इस बच्चे के अंदर कुछ टैलेंट है जो उसने प्रदर्शन किया है अपने इस प्लेट में। तो ये चीज़ें हो गई। नंबर तीन पे आती है, आपको दाल बनाने के लिए दिया जाता है। जी हाँ दोस्तों, आप ये दो राउंड पास कर लेते हैं तो आपको दाल बनाने के लिए दिया जाएगा। दाल आपको कैसी बनानी है दोस्तों, दाल आपको एकदम सादी बनानी है, उसमें कोई खटाई वटाई कुछ डालने की आवश्यकता नहीं है। जी हाँ, आपको सिर्फ एक टमाटर दिया जाएगा, टमाटर, दाल, हल्दी, नमक और जो आपके एसेसरीज हैं यानी कि आपके जो मसाले यूज़ होते हैं उसमें वो सारी चीज़ें वहाँ रखी होंगी। अब आपको अपने हिसाब से, जी हाँ दोस्तों, इसमें कोई आपको इंस्ट्रक्शन नहीं देगा कि आप फीकी दाल बनाइए, आप फीकी दाल बनाइए, आप छौंकिए, समथिंग कुछ भी कोई नहीं कहेगा, आपको सिर्फ कहा जाएगा आप दाल बनाइए। अब आपको काम यह है कि सबसे पहले चीज़ें क्या-क्या रखी हुई हैं मेंशन कर लीजिए। आपके पास अगर सब कुछ है तो आप उस सब चीज़ों को कितना इस्तेमाल करते हैं, कौन सी चीज़ें नहीं रखनी है। जी हाँ, ऐसा नहीं कि सबके रखा है तो सब कुछ डाल के ही दाल बनानी है।
क्योंकि आज के जो हमारे सर हैं प्रदीप सर, उन्होंने बताया कि सर वहाँ पे कुछ जो है अलग से चीज़ें भी हैं, आपको उसका इस्तेमाल नहीं करना है क्योंकि ट्रेड टेस्ट चालू है तो काफ़ी चीज़ें रखी गई हैं। अब वो दाल बनाने के लिए है कि चिकन बनाने के लिए है या फिर कुछ और बनाने के लिए रखी, सब्जी बनाने के लिए रखा है, तो वो सब ज़रूरी नहीं कि आपको सब कुछ दाल में डालना है। कुछ स्टूडेंट्स ऐसे करते हैं कि उन्हें लगता है कि ट्रेड टेस्ट है जो रखा गया है वो सारी चीज़ें यूज़ की जाती है दाल में, तो ऐसा बिल्कुल मत कीजिएगा। आप अपने हिसाब से जो है सावधानी से जो दाल में यूज़ होता है सिर्फ वही चीज़ें इस्तेमाल कीजिए। दाल के लिए पंद्रह मिनट का आपको समय मिलेगा, पंद्रह मिनट काफ़ी है, सफिशियंट है दोस्तों। काफ़ी स्टूडेंट जो है इसमें पास हो रहे हैं, तो इसका मतलब कोई भी ऐसा ट्रेड नहीं है दोस्तों, कोई भी ऐसा जो है राउंड नहीं है जिसमें बच्चे पास नहीं हो रहे। जी हाँ, कम हो रहे हैं, लेकिन ये नहीं है कि आप पास नहीं हो रहे, यानी कि सभी को जो है मौका मिलेगा। हमारे काफ़ी जो है व्यूवर्स हैं जो काफ़ी हमें कमेंट कर रहे हैं, सर इसमें जो है धोखाधड़ी हो रहा है समथिंग, थोड़ा बहुत जो भी है दोस्तों धोखाधड़ी हो रहा है। आपको ऐसा लग रहा है कि समय कम है लेकिन बच्चे ज़्यादा हैं, अब उन्हें छांटना है, अब वो क्या सोचते हैं वो आपका नहीं सोचना। आपका पहला काम यह है कि आपको अपने सेंटर पे जाना है, अपनी प्रेजेंटी देना है, अपने आप को दिखाना है कि आपने कितना कुछ मेहनत से सीख कर आया है। जब आप ये सब चीज़ें करेंगे, अपना हंड्रेड परसेंट देंगे, तो दोस्तों भगवान भी आपको देख रहा है, आपकी मेहनत को देख रहा है, आपकी लगन को देखता है। और आपको देखिए लक हो कहिए चाहे आपकी मेहनत कीजिए, आपका सिलेक्शन हंड्रेड एंड वन परसेंट होगा। तो दोस्तों यहीं पे हम विराम लेते हैं और आज का हमारा ये एक्सपीरियंस हमने आपसे शेयर कर दिया और सावधानी आपको बता दी कि अपने कचड़े को यानी कि जो भी डस्ट निकलता है उसे आप डस्टबिन में डालिए, डेस्क के नीचे गलती से भी गिराइएगा मत, वरना आप सीधा हो जाएंगे बाहर। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा। अगर वीडियो पसंद आया दोस्तों तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा ताकि उनके पास भी अपडेट पहुंच सके। तो दोस्तों मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नया एक्सपीरियंस, एक नई अपडेट के साथ। Thank you so much दोस्तों फॉर वॉचिंग this video.